आप सबका स्वागत है आज हम बनाएंगे बहुत मज़ेदार बहुत टेस्टी रेश्टोरेंट इस्टाइल में चिकन फ्राइ देखे कितनी अच्छे से गला हुआ है तो आए देखते हैं एक इस तरीके से बनाया जाता है देखे मैंने आधा किलो चिकन को दोकर रख दी हूँ अभी हम इसमें दालेंगे दो चमच दही और दालेंगे एक चमच अध्रख लासुन का पेस्ट आधा चमच गरम मसला पाउडर और दालेंगे दो चमच धनिया पाउडर और दालेंगे दो चमच मिर्शी पाउडर पाव चमच हल्दी पाउडर और एक चमच दालेंगे कॉन फ्लार नमक स्वात के हिसाब से और दो चमच दालेंगे हम नीमबू का रस अभी हम इन सारी चीज़ को अच्छे से मिक्स करेंगे अभी हम इसे मैरेनेट के लिए आदा एक घंटा रख देंगे चीकन को हमने आदे घंटे के लिए मैरेनेट के लिए रखे थे चीकन हमारा अच्छे से मैरेनेट हो चुका है अभी हम इसे फ्राई करेंगे कढ़ाई में मैंने तेल डाल कर गरम होने के लिए रख दियो तेल गरम हो चुका है अब हम चिकन कड़ाई में डाल देंगे चिकन को हमें बिल्कुल फास्ट आंज पे नहीं पकाना है वरना हमारे चिकन उपर से पक जाएंगे अंदर से कच्चे रहेंगे हमें इसे धीमी आज पर ही पकाना है ताके हमारा चिकन अच्छे से जूसी बने चिकन हमारा फ्राय हो चुका है हम इसे प्लेट में निकाल कर सारे चिकन को हम इसी तरह फ्राय करेंगे चिकन फ्राय बनकर तयार हो चुका है वीडियो पसंद आए तो शेर कीजे लाइक कीजे सब्सक्राइब कीजे और कमेंड में ज़रूर बताना चिकन फ्राय कैसे बना अल्ला हफीज